असलाम अलेकुम फेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं कि सभी अपने अपने घरों में खेरियस से होंगें आज मैं जो डिजाइन आप लोगों के साथ सेयर करने जा रहे हूं यह बिल्कुल ही नया डिजाइन है और बहुत ही खुशुरत डिजाइन है आप इसे एक बार आप जरूर करिएगा और वीडियो पसंद आजाए तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब करके हमें सब्सक्राइब कर दिछेगा और वीडियो को देख करके लाइक करतीया करिए एक बार कम से कम फुल वाच कर दीचे तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लाहि रह्मनी रहीम यह हमारा स्टीच है इसको हम सीधा या उल्टा बना लेते हैं फंदा पीछी कर लेंगे एक फंदा लूज रखेंगे थोरा सा फंदा अपनी साइट रख कर लेंगे फिर दूसरा फंदा इसे भी लूज रखना है फिर से हम तीसरा फंदा ऐसे करके एक फंदा से हमने तीन फंदा बना लिया है फंदा अपने सेट करेंगे अब इसके बाद हम तीन फंदा को एक साथ बंद कर लेंगे फिर फंदा पीछे करके एक फंदा सीधा उसी फंदा में दूसरा फंदा उल्टा, फिर उसी फंदा में तीसरा फंदा सीधा, एक फंदा से तीन फंदा बना लिया, अब फंदा अपनी साइट करके, हम तीन फंदा को एक साथ बन कर देंगे, फंदा फिर उसे पीछे करेंगे, और फिर हमें रिपीट करते हुए जाना ह उसी डिजाइन को ऐसे करके फिर फंदा परे साइट करके तीन फंदा को एक साथ हम बंद कर दें आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में क्लेडिज के प्रोजेक्ट में डालें, यह बहुत ही खुरूथ लगता है बनाना उतना ही आसान है जितना यह देखने में खुब सुरूथ लगता है एक सलाई हमारा कम्प्लीट हो गया है अब आ जाते हैं हम उल्टा सैट में धियान देना है कि हम किस तरह से बना रहे हैं कि वुष्टा में एक संद के जो हमने तीन फंद बनाया था उसे घ मुझा बना ले हो और जो हमारा एक संद तीन फंद करता था उसे हम उल्टा बना ले गया है यानि कि हम टोटल फंदा को उल्टा बनाते हुए इस सलाई को कम्पिलीट कर लेते हैं यह देखे फंदा पीछी कर लेंगे और सलिप कर लेंगे यह मारा एश्टाइच है सिधी स्लाई में histories अब सिड इस्प्रेश में हम ने पीछली बार श्टाट चया था एक फंदा से और इस बार हम इस्टार्ट करेंगे तीन फंदा से यह देखे यह देखे फ्रेंड इस साइड हम तीन फंदा से स्टार्ट करेंगे तो तीन फंदा को पहले हम एक साथ बंद कर लेंगे उसके बाद हम फंदा पीछे करेंगे और यह जो एक फंदा दीख रहा है इसमें हम तीन फंदा बना लेगे यह देखिए इस तरह से फिर फंदा अपनी साइट करेंगे यहाँ पर यह तीन फंदा दीख रहा है इसको तीन को एक साथ बन कर लेंगे पंदा पीछे करेंगे अब एक फंदा से हम तीन फंदा बना लेंगे हर सीधी स्लाई में हमें रिपीट करते हुए जाना है सिर्फ हमें फंदा चेंज करेंगे जहां पर ये जो तीन फंदा का एक फंदा हमने किया है अब हम अगली स्लाई में हम एक फंदा से तीन फंदा कर लें बस यही चेंजिंग हमें पुरा प्रोजेक्ट में करते भी जाना है यह देखिए अब लास्ट में हमारा एक फंदा बचा है यहां पर हमने एक फंदा से तीन फंदा को एक साथ बंद कर लिया था तो यहां लास्ट में हमारा एक फंदा बचा है इसको हम एक फंदा से तीन फंदा बनाएं इस तरह से आ जाते हैं हम फिर से उल्टा साइड में और हमें रिपीट करते भी जाना है उल्टा साइड टोटल फंदा को हम उल्टा बना लेंगे उल्टा में हम टोटल फंदा को उल्टा बना लेते हैं जो हमने एक फंदा से तीन फंदा बनाया था उसे भी और जो तीन फंदा से एक फंदा बनाया था उसे भी टोटल को हम उल्टा बना ले रहें हैं तो फ्रेंड्स इस तरह आप पुरे प्रोजेक्ट में इसे रिपीट करते हुए जाएंगे तो आपका डिजाइन बहुत ही खुबसूरत बन करके तयार होगा तो आप इस डिजाइन को एक बात ट्रा जरूर करिएगा वीडियो पसंद आ जाता है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर दीजेगा और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा सेयर कर लिजेगा तो ये देखे इस तरह से ये रेडिमेट लूप बनेगा तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में तब तक के लिए दिजेगा हमें इजाज़त तब तक के लिए खुदा हाफिज